मैं लाइव के टाइम पे बाहर रहता था, अभी डेली कहीं ना कहीं आना जाना हो रहा है। तो जितने भी लोग लाइव पर जुड़ गए हैं फटाफट से लाइक करते जाएं ताकि मुझे समझ में आए कि हाँ ऑडियंस जुड़ गई है। फटाफट आप लोग लाइक करते जाएं और अपनी हाजिरी लगाते जाएं। जितने भी लोग लाइक्स करेंगे मैं समझूंगा हाँ आप सभी उपस्थित हैं। ठीक है, आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि किस प्रकार से ब्लाउज डिज़ाइन बनाने के लिए जो 10-11 ऐसी चीज़ें हैं जिनको आपको सीखना बेहद ज़रूरी है। ये वीडियो स्पेशली बिगिनर्स को टारगेट करते हुए है और जितने भी बिगिनर्स इस ना हो, ठीक है। और क्या बात है, आज इतना टाइम हो गया लेकिन ऑडियंस की संख्या बिल्कुल ज़ीरो दिखा रही है। ये यूट्यूब का एक बग हो सकता है। हाँ चलो अब ठीक हो गया। स्वागत है जी स्वीटी रमन जी, कल्याणी जी, अभय मौर्य जी। तो आज मैं ज़्यादा किसी के नाम नहीं लूँगा, ठीक है, टॉपिक पे फोकस करेंगे और प्लीज़ आप लोग नाराज़ नहीं होना, किसी के भी नाम आज नहीं लेंगे। फटाफट से आज टॉपिक पे फोकस करते हैं, सीखने को मिलना चाहिए। तो ब्लाउज डिज़ाइन से रिलेटेड 10 ऐसी चीज़ें जो आपको बनाने के लिए आना चाहिए। अब ब्लाउज डिज़ाइन का मतलब क्या, देखो डिज़ाइनर पैटर्न अलग चीज़ें होते हैं जो हम डिज़ाइन करते हैं, जिसको हम एक सिंपल डिज़ाइन मान सकते हैं ना, कोई बहुत ज़्यादा हेवी डिज़ाइन नहीं। बिगिनर्स को टारगेट करते हुए आज का ये वीडियो रहेगा हमारा, जिसमें हम लोग 10-11 ऐसी चीज़ें बनाने के देखेंगे जो कि बहुत ज़्यादा आपको ज़रूरी है। जब आप बिगिनिंग स्टेज पे हैं तो ये चीज़ें आपको सीखना बेहद ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, कंगूरा बनाने के लिए। अब कंगूरे में भी टाइप्स होते हैं, तो आज मैं आप लोगों को तीन तरह के कंगूरे बताऊंगा जो कि हमने अपने वीडियोस में पहले भी आप लोगों को ये बता रखा है, जो कंगूरे हम बनाते हैं उसको। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम लोग समोसा कंगूरा, ठीक है। अब समोसा कंगूरा जो हम बनाते हैं, इसको बनाने के लिए सबसे पहली बात तो ये है कि हमको कपड़ा किस तरह से कटिंग करना है, कितना बड़ा कटिंग करना है, ये आज थोड़ा मेजरमेंट वगैरह लेकर के भी देखेंगे ताकि आपको एक एक्चुअल आइडिया हो। हालांकि ये साइज़ आप छोटा बड़ा कर सकते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ और सिर्फ यही साइज़ लेना है, छोटा बड़ा कर सकते हो, लेकिन एक एवरेज जो साइज़ होता है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो नाप करके देखते हैं ये जो साइज़ है ये कितने इंच का है, 2.5 इंच का, और ये स्क्वायर होना चाहिए, मतलब दोनों तरफ से 2.5 इंच होना चाहिए। अब जैसे आपको समोसा कंगूरा बनाना है तो आप क्या करोगे, एक फैब्रिक को लोगे, छोटा सा टुकड़ा, हालांकि हमने बहुत सारे कटिंग किए हुए हैं क्योंकि अलग-अलग बहुत सारी चीज़ें हमको समझनी है। तो ये एक छोटा सा टुकड़ा हमने लिया। अब हम इसको फोल्ड करेंगे। ये एकदम इजीली इस तरह से आपको देखो ऐसे फोल्ड करना है। एक बार करने के बाद ये ऐसे, और उसके बाद दोबारा ये इस तरह से फोल्ड करना है। अब ऐसे फोल्ड करने से होगा क्या, चलिए इसको एक बार हम सिलाई लगाते हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे और मैं आप लोगों को इसी समोसे कंगूरे को और थोड़ा सा क्लियर करूंगा। तो इसको हम लोग स्टिच करते हैं। देखो आपको करना क्या है, आप ये इस तरह से फोल्ड करोगे, समझना। इसको फोल्ड करने का तरीका मैं बार बार क्यों बता रहा हूं, क्योंकि आपको ना कपड़े का जो नोक वाला या कोर वाला हिस्सा है, जो मतलब फुचड़े वाला हिस्सा है, उसको दबाना है और सभी तरफ आपका जो विजिबल एरिया, मतलब जो कंगूरे में दिखने वाला एरिया है, वो आपका सब तरफ से फोल्ड वाला होना चाहिए, मतलब फुचड़े वाला नहीं होना चाहिए। इस तरह से आपको इसको फोल्ड करना है। और सिलाई जिधर लगाओगे वो सिलाई किधर लगेगी भाई, ये सिलाई आपकी लगेगी जिधर फुचड़ा वाला एरिया है उस साइड में, ठीक है। ये देख सकते हो इस तरह से। लाइक करते जाओ यार, लाइक की संख्या बहुत कम है, ऐसा मुझे बिल्कुल मज़ा नहीं आता जब आप लोग इस तरह से लाइक वगैरह नहीं करते हो तो। तो फटाफट से आप लोग लाइक करते जाएं। और आप लोगों को एक ज़रूरी बात बतानी है, कल दोपहर एक बजे फिर से मैं फेसबुक पर लाइव आ रहा हूं, तो जितने भी हमारी फेसबुक की ऑडियंस है जो मुझे यहाँ पर देख रही हैं, आप कल दोपहर एक बजे लाइव पर जुड़िए, ठीक है, फेसबुक पर। और यहाँ पर अभी फटाफट लाइक करते जाओ। चलो यहाँ पर ये इस तरह से समोसे कंगूरे आपको बनाने। इज़ दैट क्लियर कि समोसा कंगूरा आप कैसे बनाओगे? ये एक चीज़ हो गया जो आपको आना ही चाहिए, क्योंकि ब्लाउज डिज़ाइन बनाने के लिए इसकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है, है ना। आपने बहुत सारे ऐसे ब्लाउज डिज़ाइंस देखे होंगे, अक्सर हम गूगल पे ब्लाउज डिज़ाइन सर्च कर रहे होते हैं या यूट्यूब पे ब्लाउज डिज़ाइन देख रहे होते हैं, तो इस तरह के कंगूरे आपने बहुत ज़्यादा देखे होंगे। बिगिनर्स अगर ब्लाउज डिज़ाइन सीखना चाहते हैं तो ये चीज़ आपको आना बेहद ज़रूरी है। दूसरा, हम लोग चलते हैं एक और टाइप के कंगूरा बनाने के लिए। अब ये दूसरा टाइप का जो कंगूरा है, ये कौन सा कंगूरा होगा? ये रहेगा आपका, क्या कहना चाहिए, तिकोन कंगूरा। अब तिकोन कंगूरा का मतलब क्या, इसको बनाने का एक मैं तरीका बता रहा हूं। हालांकि जो मैं कंगूरे बता रहा हूं इसमें और डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बहुत सारे कंगूरे बन सकते हैं, लेकिन एक पूरा कंगूरा का ही पार्ट हो जाएगा तो मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगा, तीन टाइप के बस बताएंगे यहाँ पे। यहाँ पर देखना, इसको आपको फोल्ड करना है पहले ऐसे। अब ऐसे फोल्ड कर लिए, उसके बाद आपको क्या करना है, ये इस तरह से। तो ये क्या बन गया भाई आपका, ये बन गया समोसा कंगूरा। लेकिन इसको और आगे क्या करना है उसको देखिए। इतना करने के बाद ना आपको इसको और फोल्ड करना है, ये ऐसे, ये देखो, ठीक है। साइज जो कपड़े का लिया वो बिल्कुल सेम रहेगा, ढाई इंच दोनों साइड से। अब एक तरफ से ये फोल्ड हो गया, वापस दूसरी तरफ से फोल्ड करना है। ये कैसे करेंगे, ये इस तरह से। अब इसको स्टिच कर देना, ठीक है। ये देखिए, ये देखो, मतलब समोसा कंगूरा से थोड़ा सा आगे एक स्टेप आपको इसमें और काम करना है। ये देखिए, आज मैं किसी के भी नाम नहीं ले रहा हूँ, प्लीज़ नाराज़ मत होइए, फटाफट से आप लोग लाइक करते जाइए। टॉपिक को ख़त्म करेंगे, फिर बहुत से लोगों के मैं नाम भी यहाँ पर लूँगा। तो ये इस प्रकार से आपको इसको बनाते चलना है, है ना। ये देखो, समोसा कंगूरा बनाने के लिए जो स्टेप्स हम फॉलो करते हैं उससे एक स्टेप आपको और आगे बढ़ना है, मतलब और एक बार फोल्ड करना है, ये ऐसे, और ये आपका तिकोन कंगूरा बन के तैयार हो जाएगा। ठीक है, तो ज़्यादा ज़्यादा हम लोग नहीं बनाएंगे, कम कम बनाएंगे ताकि आप लोगों को ज़्यादा टाइम ना लगे इसको समझने के लिए। और इन चीज़ों का इस्तेमाल कैसे करते हैं ब्लाउज़ डिज़ाइन में, ये हमारी वीडियोस आगे बहुत सारी आने वाली है। हमारे आरडी boutique चैनल पे, tailoring गुरुजी चैनल पे बहुत सारी ऐसी वीडियोस आएंगी जिन्हें आप ज़रूर देखिएगा। और उन वीडियोस में मैं इनका पूरा पूरा प्रॉपर यूज़ किस तरह से करना है और इससे डिज़ाइन की खूबसूरती कितनी बढ़ती है वो बताने वाला हूँ। तो आप लोग उन चैनल्स पे जुड़ना और वीडियोस आएगी उनको वॉच करना, फिर आपको समझ में आ जाएगा। दो टाइप से हमने कंगूरे देख लिए। लाइक की संख्या बढ़ाओ यार, लाइक की संख्या बहुत कम है, ऐसे में मज़ा नहीं आएगा, है ना। तो लाइक की संख्या तेज़ी से बढ़ते रहनी चाहिए। जिसका जिसका हाथ दर्द नहीं कर रहा फटाफट लाइक करते जाएं। अब तीसरे टाइप के कंगूरे पे चलते हैं, फिर ये कंगूरा वाला टॉपिक खत्म हो जाएगा, है ना। तो तीसरा टाइप का जो कंगूरा रहेगा वो रहेगा हमारा गोल कंगूरा। अब इसको बनाने के लिए ये हर टाइप के फैब्रिक पे नहीं बनता है, हर टाइप के फैब्रिक पे बन भी जाएगा, लेकिन उसके लिए आपको ना फिर पानी वगैरह का भी यूज़ करना पड़ सकता है, क्योंकि इसमें आपका हाथ फिसलेगा। ठीक है, तो कैसे करोगे चलो मैं बता रहा हूँ। ये कपड़ा लेना, साइज़ वही रहेगा, ढाई इंच ढाई इंच वाला सेम स्क्वायर साइज़। अब इसको ना मोड़ना है, कैसे मोड़ना है, ये इस तरह से हाथ से पकड़ के, ये देखो, ये ऐसे हाथ से इसको मोड़ते जाना है, मतलब इसको पूरा गोल गोल ऐसे घुमा के और उसके बाद ऐसे दोनों कॉर्नर से पकड़ लेना है। ठीक है, ये पकड़ लिए। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर स्टिच कर देंगे। ठीक, दूसरा पीस लेते हैं। यहाँ पर आपको क्या करना है, ये इस तरह से राउंड करना है। वो मेन कॉर्नर का खेल है, एक बार आपका कॉर्नर मुड़ गया ना फिर कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, तो चलिए ये ऐसे कॉर्नर मोड़ने का खेल है, कॉर्नर आपसे मुड़ गया, ये अगर कॉर्नर नहीं मुड़ा तो आगे नहीं बनेगा, है ना। तो ये देखो, ये इस तरह से अगर जब आप इसको मोड़ेंगे, आपका अगर कॉर्नर नहीं मुड़ रहा तो दिक्कत होगी, कॉर्नर एक बार मुड़ गया तो फिर वो आसानी से मुड़ जाएगा और उसके बाद आप इसको इस तरह से कंगूरा बना के स्टिच कर दोगे। ठीक है, ये देखिए, स्वागत है जी जितने भी लोग लाइव स्ट्रीम पर जुड़ गए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, लाइव स्ट्रीम को देख रहे हैं, सभी का स्वागत है। मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूं अभी, नाम हम लोग लास्ट में लेंगे जब हमारी टॉपिक ख़त्म हो जाएगी उसके बाद। तो ये इस तरह से हम गोल कंगूरे बनाएंगे। अब कंगूरों के और टाइप्स हो सकते हैं, तो उनके बारे में मैं आज इस लाइव स्ट्रीम पर डिस्कस नहीं करूंगा। ये तीन टाइप से जो मेन बिगिनर्स को जाना ज़रूरी है, ये आपको आना चाहिए, तो इन तीनों के बारे में डिस्कस करेंगे। सिलाई के बाद के जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको काट देंगे हम लोग, ठीक है। अब इसको हम साइड कर देते हैं। तीन टाइप के कंगूरे हमने देख लिए। अब इसके बाद हम लोग क्या देखेंगे, इसके बाद हम लोग देखेंगे बटरफ्लाई बनाने के लिए, जिसको हम लोग बो बोलते हैं, बटरफ्लाई बोलते हैं। तो इसके लिए आपको कपड़े का साइज, मैं यहाँ पर कोई एक्चुअल फिक्स साइज नहीं बोल रहा हूँ कि आपको यही साइज पे बनाना है, ये आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हो कि आपको कौन से साइज पे इसको बनाना है। हमने कौन सा साइज लिया है उसको देखते हैं। तो यहाँ पर ये जो साइज है ये है आपकी साढ़े चार इंच, इधर से चार इंच, मतलब ऊंचाई में थोड़ा सा कम है, चौड़ाई में ज़्यादा है, ठीक है। ये साइज आप ले सकते हो या इससे बड़ी भी ले सकते हो। अब इसको आपको करना क्या है, इसको आपको करना है इस तरह से डबल फोल्ड। जब आप डबल फोल्ड करेंगे ना तो आपको कॉर्नर पे इसके स्टिच डालना है, सिलाई कर देंगे सीधा इस तरह से। ये देखिए। अच्छा ये बताओ मेरी आवाज़ वगैरह ठीक से आ रही है ना, वीडियो ठीक चल रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं है? क्योंकि लाइट बंद है हमारे यहाँ, बहुत ज़्यादा आंधी तूफान आ रहा है, बहुत समस्याएं हो रही हैं। जो कुछ भी चल रहा है इन्वर्टर पे चल रहा है, लाइट तो पूरी तरह से बंद है। और अगर लाइट वगैरह बंद हो गया, लाइव स्ट्रीम बंद हो गया तो उसके लिए सॉरी, क्योंकि इन्वर्टर भी कब तक साथ देगा। हमारे स्टूडियो में बहुत सारी लाइट्स हैं, तो इन्वर्टर का भी कैपेसिटी ज़्यादा देर तक नहीं रहेगा, है ना। लाइट वगैरह पूरे बंद हैं अभी। तो आप लोग बताओ आवाज़ आ रही है ठीक से, वीडियो चल रहा है? साइड से हमने क्या किया, इसको स्टिच कर दिए डबल फोल्ड करके। अब क्या करेंगे भाई, इसको पलटा लेंगे। तो ये इस तरह से इसको पलटी कर देंगे ताकि वो सीधा हो जाए, है ना। ये देखिए अब ये क्या हो गया, सीधा हो गया। तो आपको करना क्या है, ये इसका जो ज्वाइंट है उसको सेंटर पर रखना है पीछे की तरफ, है ना। ये जो ज्वाइंट है ये आपका पीछे की तरफ और सेंटर पे हो। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको सीधा कर लेंगे। ये इस तरह से हमने सीधा कर लिया और उसके बाद सेंटर क्रीज, आपको सेंटर का ध्यान रखना है। अब सेंटर पे ध्यान रखने के बाद आप इसमें छोटी-छोटी प्लेट्स हाथ से डाल देंगे, चुन्नट डाल देना है, है ना। अब ये चुन्नट हमने डाला, उसके बाद क्या करेंगे, एक धागा लेंगे, सेम कलर का ले सकते हैं, और उसके बाद इसको इस तरह से धागे से बांध देना है, ठीक है। ये ऐसे धागे से बांध दिए अच्छे से, धागा को इस तरह से बांधे कि बाद में धागा निकले ना, है ना। अब ये ऐसे हो गया। अब इसको थोड़ा सा सेंटर को ऐसे कैंची से सेट कर लेना, ठीक है। तो ये आपका बटरफ्लाई डिज़ाइन तैयार होता है। आप इसको बहुत सारे डिज़ाइन में, स्पेशली स्लीव्स के डिज़ाइन में, ब्लाउज़ के बैक पल्लों के डिज़ाइन में बहुत ज़्यादा आप इसको यूज़ कर सकते हैं। एक पीस और बना के देखते हैं, सेम टू सेम, है ना। यहाँ पे इसको पलटाएंगे क्योंकि हमने साइड से स्टिच ऑलरेडी कर लिया है।
अब जैसा कि मैंने कहा कि इसमें आपको इसका जो ज्वाइंट है इसको सेंटर पर रखना है और ये पलटा लेना, मतलब सीधी साइड आपका ज्वाइंट नहीं दिखना चाहिए, वो पीछे तरफ चले जाना चाहिए, है ना। अब इसको सेंटर क्रीज ले लेना, ये ऐसे, ये आपका सेंटर क्रीज हो गया। अब क्या करेंगे, ये इस प्रकार से छोटी छोटी प्लेट्स हाथ से, मतलब चुन्नटे डाल देनी और ऐसे हाथ से पकड़ लेना और उसके बाद यहीं पर धागे से इसको बांध देना अच्छे से, ठीक है। ये ऐसे धागे से बांध दिए। मैं पिछले दो तीन दिनों से लाइव नहीं आ रहा था क्योंकि मैं बाहर था और अपडेट भी मैं नहीं दे पा रहा था क्योंकि बिजी था थोड़ा सा। मैंने हालांकि बोला था कि मैं नहीं आ पाऊँगा लाइव, लेकिन बहुत से लोग वेट करते हैं लाइव स्ट्रीम का, तो उसके लिए सॉरी यार कि मैं लाइव नहीं आ पाया। कल दोपहर मैं एक बजे फेसबुक पर लाइव आ रहा हूँ, तो आप लोग वहाँ पर जुड़ सकते हो, ठीक है। फेसबुक पर एक बजे अच्छी टॉपिक पर, कटिंग के टॉपिक पर वहाँ पर लाइव करेंगे। तो ये जो है ये क्या हो गया, बटरफ्लाई डिज़ाइन, इसको भी आप साइड करते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट क्या देखेंगे, अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं पोटली बटन्स किस तरह से बनाना है। पोटली बटन, पोटली बटन का भी एक टाइम पे बहुत ज़्यादा क्रेज़ था, आज भी है, ऐसा नहीं है क्योंकि कोई भी डिज़ाइन देखो पुराना नहीं होता है। अब हम लोग नए डिज़ाइन बोलते हैं ना, तो वो डिज़ाइन नया भी नहीं होता है। हर एक जो पैटर्न है वो सब पुराने हैं, वो रिपीट होकर के नया बन के आ जाता है। तो पोटली बटन के बारे में देखते हैं। लाइक करते जाओ यार, है ना, लाइक आप लोग नहीं कर रहे हैं, मज़ा नहीं आ रहा मुझे, फटाफट से लाइक करते जाएं जितने भी लोग देख रहे हैं। तो पोटली बटन बनाने के लिए हमको एक गोल फोम की आवश्यकता पड़ती है, है ना। अब मान लो कि सबके पास तो वो फोम नहीं होता, जैसे कि अभी फिलहाल हमारे पास ही नहीं है फोम। अब हमको पोटली बटन बनाना है तो करेंगे क्या, कपड़े के छोटे-छोटे टुकड़े ये इस तरह से एकदम छोटे-छोटे काट लेना, एकदम छोटा-छोटा, ठीक है। ये ऐसे इनको हम लोग उस फोम के रूप में यूज़ कर लेंगे, ठीक है। और आज किसी के कमेंट्स नहीं ले रहा हूं तो आप लोग नाराज़ तो नहीं हो रहे ना, मैंने कहा कि लास्ट में लेंगे तो ये टॉपिक ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद आप लोग भर भर के कमेंट्स करना, मैं सबके नाम लूँगा, ठीक है। अभी थोड़ा सा वेट करो, बस लाइक करते जाओ। अभी ये छोटे छोटे हमने टुकड़े कटिंग कर लिए। अब हमको बनाना है पोटली बटन, तो इन टुकड़ों को ना बटन में डालना है, मतलब बटन बनाने के लिए कपड़े पे डालना है। तो कपड़ा वही सेम साइज़ का, वही ढाई इंच वाला है ना, ये इस तरह से लेंगे और उसके बाद इसको ऐसे एक धागा का यूज कर लेंगे और ऐसे बांध देंगे, ठीक है। अब ये बटन की साइज़ आप अपने हिसाब से रख सकते हो, छोटा बड़ा चलो बना के देखते हैं। अभी हमने ये इस साइज़ का बनाया, इसको बांध लेना है। कोशिश करें सेम कलर के धागे से बांधें, है ना। अभी हम एक डिफरेंट कलर के धागे से बांध दिए ताकि धागा आपको समझ में आए कि हाँ धागे से बंधा है। अब इससे बड़ा भी बना सकते हो, इससे छोटा भी बना सकते हो, ठीक है। तो एक और कपड़ा लेते हैं, ये इस तरह से, ये देखो धागे से इसको बांधना है। ये सब डिज़ाइन में आपको बहुत ज़्यादा काम आएंगे। अब ये सब छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो अगर आप सीखते हैं तो इनकी मदद से आप तरह-तरह के डिज़ाइन बना सकते हो, क्योंकि आपको केवल शेप चेंज करना रहेगा और जो आपके इक्विपमेंट्स लगने हैं, कहने का मतलब जो आप डिज़ाइन तैयार करोगे वो इन्हीं सबसे करोगे। स्पेशली बिगिनर्स, डिज़ाइन इन्हीं से बनते हैं, designer पैटर्न अलग होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इन्हें बना सकते हैं। देखने वालों की संख्या जितनी है उससे आधी भी नहीं है लाइक की संख्या। क्या बात है यार, आप लोग को वीडियोस में मज़ा नहीं आ रहा क्या? फटाफट से लाइक करते जाओ, क्योंकि ये एक काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है जिसके ऊपर मैं लाइव कर रहा हूँ। तो ये इस तरह से आप क्या बनाओगे, पोटली बटन्स। इसको पोटली बटन ही बोलते हैं ना कि और कुछ बोलते हो, जो भी बोलते हो। ये देखो, ये ऐसे। तो अभी तक हमने कितनी चीज़ों को देख लिया बनाने के लिए, तीन टाइप के कंगूरे, एक बटरफ्लाई और ये हो गए हमारे पोटली बटन्स, है ना। इनको करते हैं साइड। नेक्स्ट, इसके बाद हम और क्या देखें, इसके बाद हम लोग और अगर छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में बात करें तो जैसे हम क्या बना सकते हैं, लूप्स बना सकते हैं। लूप्स कैसे बनाया जाता है, लूप्स बनाने के लिए आपको क्या चाहिए, एक पतला कपड़ा, इस तरह से आपको कटिंग करना है। पतला कपड़ा का मतलब मैं कपड़े की क्वालिटी के ऊपर मैं बात नहीं कर रहा हूँ, चौड़ाई में बात कर रहा हूँ, ठीक है। चौड़ाई आप इसकी ले लेंगे लगभग एक से सवा इंच की, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं, एक इंच सवा इंच सफिशेंट है। और लंबाई आपको जितना बनाना है उसके हिसाब से। तो इसको आप क्या करोगे, पहले डबल फोल्ड करके किनारे से आपको क्या करना है, इसको स्टिच करना है। किनारे से ऐसे सिलते हुए जाएंगे। अब सिलाई की जो गैपिंग है वो आपको मतलब लूप्स की जो चौड़ाई कितनी रखनी है उसके ऊपर में डिपेंड करेगा, ठीक है। लूप्स की चौड़ाई आपको कितनी रखनी है उसके ऊपर में ये डिपेंड करेगा।
तो ये इस तरह से इसमें हम क्या करेंगे, पूरा स्टिच कंप्लीट कर लेंगे और उसके बाद इसको पतले तार से पलटाएंगे। अब बहुत से लोगों को ना तार से पलटाना नहीं आता, तो पलटाने के लिए देखो करना क्या पड़ता है, ये जो लास्ट का भाग है ना इसको आपको साइड से इस तरह से स्टिच करना होगा, ये ऐसे, ताकि वो नीचे से बंध जाए, पैक हो जाए। अब वो पैक हो गया तो आपको देखो करना क्या है, इसको ना एक पतला तार लेंगे ये इस तरह से, इसको सुई से भी आप लोग कर सकते हैं, सुई की भी ट्रिक जो है वो ठीक ठाक है, लेकिन तार से ज़्यादा अच्छा होता है। तो ये इस तरह से रखें। अब इसको हम ऐसे पलटाएंगे, ये देखो, अगर यहाँ पर ध्यान से सुनना, जैसे आपने कपड़ा साइड में बहुत ज़्यादा रखा है सिलाई के बाद, तो पलटाने में थोड़ा सा दिक्कत आएगा, लेकिन जितना ज़्यादा कपड़ा रहेगा पलटने के बाद, जैसे हम इसी तरह से डोरी भी बनाते हैं, है ना, तो वो जो डोरी बन के आती है वो काफ़ी सुंदर और बहुत अच्छी क्वालिटी की लगेगी आपको, ठीक है। ये देखो इस तरह से आपको मतलब ये टोटली एक डोरी पलटा लेना है। ऐसे ही आप मतलब डोरी भी बनाएंगे, डिज़ाइन में डोरी का भी बहुत ज़्यादा महत्व है। तो ये दोनों इस तरह से आप बना सकते हो। डोरी को भी काटना नहीं होता, यहाँ पर आपको लुप्स बनाना है तो आपको इसको काट लेना है। अब लुप्स जब हम कटिंग करते हैं तो इसकी साइज़ एक्चुअल में क्या होनी चाहिए ये डिपेंड करेगा कि आप जो उसमें बटन लगाना चाहते हो उसके ऊपर में आपका ये जो साइज़ है वो डिपेंड करेगा, ठीक है। इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा एक इंच ही गैप रखें ये इस तरह से, और उसके बाद आप इन्हें स्टिच कर दें ये ऐसे। तो लुप्स वाले डिज़ाइन भी आप लोगों ने बहुत देखे होंगे, लुप्स और बटन के डिज़ाइन, ठीक है। तो ये इस तरह से एक इंच इसका सफिशेंट होता है, एक इंच सवा इंच, उससे ज़्यादा आपको गैप नहीं रखना है, नहीं तो फिर आप जो बटन लगाओगे वो निकल जाएगा, तो ये भी एक दिक्कत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो लुप्स आप इस तरह से बनाओगे। नेक्स्ट, जब लुप्स बना लिए तो बटन भी बनाना पड़ेगा। कपड़े के बटन कैसे बनाए जाते हैं, तो आपको एक तो भी इसके लिए बटन चाहिए जो नॉर्मल प्लास्टिक बटन्स होते हैं। अब बटन का साइज ये आप चूज करोगे, क्योंकि बटन का जो साइज है वो अलग-अलग अलग-अलग आता है, है ना। तो हमने एक नॉर्मल यहाँ पर बटन लिया है, इसको हम क्या बटन बोल सकते हैं, सफारी बटन, और बहुत से लोग इसको शर्ट में भी यूज़ करते हैं, शर्ट में कम यूज़ होता है, अलग-अलग टाइप के अलग-अलग बहुत सारे बटन्स होते हैं, ठीक है। तो इस एक बटन का हमने यूज़ किया है और इसके सहारे हम क्या करेंगे, एक कपड़ा लेंगे ये इस तरह से, और उसके बाद हम इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। तो जब फोल्ड करेंगे ना ये ऐसे देखो, उसके बाद एक धागा लेंगे और इसको बांधते चलेंगे। इसको एकदम टाइट बांधना है, ठीक है। स्पेस ज़्यादा नहीं इसमें मिलना चाहिए बटन को, वो नहीं तो फिर कपड़ा वहाँ पर फूलेगा। तो ये इस तरह से एकदम टाइट बांधोगे और ये आपका कपड़े का बटन रेडी है। इसको बनाने के लिए एक मशीन भी आता है, है ना। बटन का जो मेकिंग प्रोसेस है उसमें मशीन का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। अब उस मशीन को वो लोग यूज करते हैं। यहाँ पर हम इसको पहले इस तरह से बांध लेते हैं, ठीक है। तो मशीन के बारे में बोल रहा था कि मशीन को वो लोग यूज़ करते हैं जिनको बहुत ज़्यादा इन बटन्स को बनाना होता है। ये देखो इस तरह से हम इसको बांध लेंगे। लाइक करते जाओ फटाफट से, लाइक की संख्या कम नज़र आ रही है, है ना। लाइक तेज़ी से होते रहने चाहिए, बहुत कम संख्या है लाइक्स की, तो मज़ा नहीं आ रहा देख के। लाइक्स करते जाएं आप लोग और कमेंट्स सभी लोग लास्ट में करना जब मैं सबके नाम लेना स्टार्ट करूंगा। एक्स्ट्रा इस तरह से काट देते हैं, ये देखो। तो ये आपका कपड़े का बटन रेडी हो जाता है। साइड से हमने सुई धागे से बांध दिया तो ये एकदम एक्यूरेट बन गया, ठीक है। लूप्स और बटन ये हम इसका यूज़ कर सकते हैं। इन्हीं लूप्स में ये जाके बटन फिट हो जाता है, तो ये एक सुंदर सा डिज़ाइन बन के आता है। ये सभी जो डिज़ाइन है हमने ऑलरेडी बताए हैं और आगे भी मैं बताऊंगा किन किन चैनल्स पे, tailoring गुरुजी पे और आर डी boutique पे, वहाँ पर भी अब हमारी रेगुलर वीडियोस आने वाली हैं, तो आप लोग वहाँ पर भी जुड़ सकते हैं। वहाँ पर वीडियोस को मैं कोशिश करूँगा, प्रेफर करूँगा कि वीडियोस ज़्यादा आए, लाइव स्ट्रीम वहाँ पर कम करेंगे। अब बटन्स बना लिए, लूप्स बना लिए हमने, और क्या बना लिया, पोटली बटन बना लिया, बटरफ्लाई बना लिया, कंगूरे बना लिया। अब हम लोग यहाँ पर फ्रिल बनाने के लिए देखते हैं। फ्रिल जो है, जैसे फ्रिल की हम बात करते हैं तो फ्रिल अलग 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 टाइप के फ्रिल बनते हैं। यहाँ पर मैं आपको जो फ्रिल बना रहा हूँ उसके लिए हमको एक चौड़ा कपड़ा लेने की आवश्यकता है। चौड़ा का मतलब ये जो है लगभग ढाई से पौने तीन इंच का कपड़ा है, ठीक है। अब इसमें चौड़ा क्यों लिया गया कि भाई फ्रिल तो इतना चौड़ा नहीं होता, हालांकि हम लगा सकते हैं, लेकिन जो आमतौर पर फ्रिल लगते हैं वो एक इंच सवा इंच के लगते हैं। हमने ज़्यादा क्यों लिया, क्योंकि हम इसको डबल फोल्ड करेंगे, ठीक है। डबल फोल्ड करके कॉर्नर से स्टिच करना है। हम ये वाली फ्रिल देखेंगे, हालांकि हम सिंगल लेयर पे भी फ्रिल बना सकते हैं बिना डबल फोल्ड किए, तो उसमें फिर पीको वगैरह करना पड़ता है ना, ताम झाम होता है। तो ये वाला देखते हैं, इसको पहले डबल फोल्ड करके साइड से स्टिच करते हैं इस तरह से। यार जो लोग भी चैनल पे मतलब पहली बार आके देख रहे हो लोग चैनल को सब्सक्राइब वगैरह कर लेना, ताकि आगे भी आप लोगों को इसी तरह के लाइव स्ट्रीम्स देखने को मिलते रहें। और जो लोग अभी तक लाइक नहीं किए हैं मेरा इतना बोलने के बाद भी, वो लोग लाइक्स करते जाएं।
देखो जब मैं बोलता हूँ ना लाइक करो करके, तो लाइक की संख्या थोड़ी बढ़ती है और उसके बाद एकदम से फिर से फ्रीज हो जाती है, तो ये मज़ेदार बात नहीं है, है ना। आपको खुद से लाइक्स करने चाहिए ताकि मुझे बार-बार बोलने की आवश्यकता ना पड़े, और मैं उस दिन बेहद खुश होऊंगा जब मुझे बोलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कि आप लोग लाइक करो, फटाफट से लाइक होते रहेंगे। मुझे उस दिन का इंतज़ार रहेगा जब आप लोग खुद से एकदम आए वीडियो पे धड़ाधड़ एकदम लाइक्स, हज़ारों में लाइक्स की संख्या जा रही है और मैं एक बार भी नहीं बोल रहा हूँ कि आप लोग लाइक करो। तो उस दिन एक नेक्स्ट लेवल कंटेंट और डिलीवर्ड करेंगे, बहुत मज़ा आएगा उस टाइम पर। मुझे उस दिन का इंतज़ार रहेगा। हमारी जो एक्टिव ऑडियंस है उन सभी से मेरा रिक्वेस्ट है, ठीक है। यहाँ पर हमने इसको साइड से स्टिच किया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये इस तरह से रख करके इस पे हम एक बारीक सुई का यूज़ कर सकते हैं। वैसे हाँ, आप इसको हाथ से भी कर सकते हो, सुई की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से इसमें प्लेट्स डालनी है। प्लेट्स की चौड़ाई आपके ऊपर डिपेंड करती है, लेकिन आमतौर पे ये जो साइज़ आप देख रहे हैं हाफ इंची या उससे और थोड़ा सा कम, ये ज़्यादा सूटेबल लगता है, ठीक है। ये देखिए फटाफट फटाफट इसको हम लोग स्टिच करते चलेंगे। इसको हम बहुत ज़्यादा स्पीड से बना सकते हैं, लेकिन एकदम ज़्यादा स्पीड से बना दिए समझ में नहीं आया तो क्या मतलब है ना। तो ये इस प्रकार से आपको फ्रिल तैयार करना है। टोटल कितनी चीज़ें हमने देख ली हैं कमेंट्स में बताओ फटाफट से, मैं वेट करूंगा। और जो लोग लेट से आए हैं वो लोग लाइक करते जाएं, है ना। तो लाइक की संख्या कम रहती है, मुझे मज़ा नहीं आता। तो अभी हम लोग देखेंगे पाइपिंग, ठीक है। ओके, जो लोग लेट से आए हैं वो लोग बता रहे हैं लेट हो गया, लेट हो गया, चलो कोई बात नहीं। ओ, यहाँ पर संख्या कुछ अलग-अलग बताई जा रही है, कोई बोल रहा है अच्छा है, कोई बोल रहा है हाँ छः बता रहे हैं ना। चलो देखो अभी हम लोग काउंट करते हैं यहीं पर। सुनीति बिहारी बोल रही है सात हो गया है, ओके चलो काउंट करके देखते हैं। ये हो गया एक फ्रिल, फिर हमने क्या देखा लूप्स, है ना। उसके बाद हमने देखा कपड़े का बटन तीन, ये हो गया पोटली बटन चार, और उसके बाद हमने ये बटरफ्लाई देखा कितना हो गया पाँच, फिर ये डोरी है ना, डोरी भी साथ में इंक्लूड कर लेना, हालांकि मैंने इसको काउंट नहीं किया था लेकिन डोरी हमारे आगे टॉपिक में था तो डोरी भी साथ में हो गया, पलटाने वाली डोरी, ठीक है। ये एक चीज़ हो गया। अब इसके बाद ये जो है कंगूरे तीन प्रकार के, कितने हो गए टोटल अब बताओ गिन के। श्रीदीप पात्रा आठ, रोशनी खतिक आठ, ओके आठ हो गए हैं, चलो ठीक है। हम्म सुमन कुमावत भी बोल रही हैं आठ हो गया, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं पाइपिंग, एंड विच पाइपिंग, डोरी वाली पाइपिंग, ठीक है। तो डोरी वाली जो पाइपिंग है इसको कैसे लगाएंगे, कैसे बनाएंगे, इसका क्या प्रोसेस है, आज इस वीडियो में हम लोग पूरा देखेंगे। <laughs> Vlog With Roshni, मैं भी लेट हो गई, ओ ठीक है। चलो लाइक्स करते जाओ यार, लाइक की संख्या कम रहती है, मुझे बिल्कुल मज़ा नहीं आता। सबसे पहले हम एक डोरी लेंगे। आज डोरी पाइपिंग को थोड़ा चलो डिटेल में देख लेते हैं कि कैसे हम डोरी पाइपिंग बनाएंगे। ये एक हमने कपड़ा लिया। अब मैं अपनी वीडियोस में बारंबार ये बता चुका हूँ कि कपड़ा जब आप कटिंग करेंगे तो उसकी चौड़ाई कितनी होनी चाहिए और उरेब में काटना है, है ना, बोल बोल के थक गया हूँ ये बातें। उरेब में काटना है और चौड़ाई आपकी एक से सवा इंच, उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। सवा इंच सफिशेंट है, डेढ़ इंच भी ले लोगे तो भी चलेगा, क्योंकि डोरी पाइपिंग के कपड़े बाद में आप एक्स्ट्रा काट सकते हो। तो इसको करना क्या है, इसको आपको इस तरह से रखना है। अब डोरी पाइपिंग ना तीन चार प्रकार से लगते हैं। इसको हम इस तरह से पहले फोल्ड करेंगे डोरी को रख करके। अब मैंने यहाँ पर एक चीज़ और बताया था कि इसके लिए प्लेजर की सेटिंग बहुत ज़रूरी होती है, वो सब बात आप लोग जानते हैं ना। डोरी आपका प्लेजर पे जैसे ही जाएगा अंदर, तो आपकी जो सिलाई है, मतलब जो सुई है, वो डोरी के राइट साइड होनी चाहिए। और देखो इस तरह से मशीन आपका चलना चाहिए, है ना। हाथ रख के, पीछे हाथ रख के आप हल्का सा इसको खींचेंगे, ये देखिए, ये ऐसे। और इसमें आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं आनी चाहिए सिलाई मशीन को चलाते वक्त। अगर आपका मशीन ठीक से नहीं चल रहा, इसका मतलब क्या है कि आपका मशीन ठीक से सेट नहीं है या डोरी थोड़ा सा ज़्यादा मोटा हो रहा होगा, ठीक है। ये हो गया। अब जैसे आप डोरी पाइपिंग बनाओगे ना, तो इस तरह से आपकी डोरी सिलाई लगने के बाद अगर डोरी को खींचें तो ये जो डोरी है वो पूरा का पूरा इस तरह से निकलना चाहिए, ठीक है।
तब तो काम का है। अगर डोरी के ऊपर में सिलाई चल रही है तो फिर आपको बाद में दिक्कत हो जाएगी, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ये इस तरह से डोरी आपकी निकलनी चाहिए, ठीक है। अब ये हमने एक कपड़ा लिया हुआ है, कपड़े में क्या है भाई, एकदम सिंपल सा फैब्रिक है, छोटा सा पीस हमने कटिंग इसको कर लिया है, गोल गले का है। इस पे हम लोग ये पाइपिंग लगा के देखेंगे। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा रुकना चाहूँगा। जैसे हम डोरी पाइपिंग लगाते हैं तो डोरी पाइपिंग कई प्रकार से लगते हैं। कई प्रकार से का मतलब ऊपर ही ऊपर पाइपिंग को लगाया जाता है, है ना। अभी ये जो नॉर्मल टेक्निक हम बता रहे हैं उस तरह से भी पाइपिंग लगता है। एक अंडरग्राउंड पाइपिंग लगता है, डोरी पाइपिंग अंडरग्राउंड भी लगता है, है ना। तो आप लोग कौन सा टेक्निक देखना चाहोगे डोरी पाइपिंग का, ये आप लोग एकदम फटाफट से कमेंट करके बताओ। और जो लोग लाइक नहीं किए वो लोग लाइक करते जाएं, एकदम फटाफट कमेंट करो, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, ठीक है। सोनाली राउत जो इजी रहेगा, ओ <laughs> इजी देखना है। चलो अभी मैं बाकी के कमेंट्स नहीं लूंगा। सोनाली जी ने कहा जो इजी रहेगा, तो चलो इजी कैसे रहेगा। बाकी डोरी पाइपिंग से रिलेटेड जितने भी डाउट्स हैं या जो भी टॉपिक्स हैं, मैंने सबके ऊपर में वीडियो डाल रखा है, तो आप लोग देख सकते हो सर्च करके। हाँ, कमेंट्स अंडरग्राउंड के ज़्यादा आने लगे, कैसे करें? अंडरग्राउंड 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 सब टाइप का नहीं बता सकते मन्नू मोनिका, क्यों? क्योंकि टाइम की शॉर्टेज है थोड़ी सी, है ना। तो चलो इजी देखते हैं। इजी मतलब हमने अभी क्या किया, डोरी को फिट किया। अब वो तो डोरी हमने निकाल दिया, आप बोलोगे सर डोरी वापस से कैसे आ गई, तो हमने पहले से बना के रखा था, ठीक है। ये आप, आप भी ऐसे बना के रख सकते हो, जैसे गोल्डन फैब्रिक पे हम बहुत ज़्यादा पाइपिंग लगाते हैं तो इसको हम बना के रखे रहते हैं, है ना। तो इसमें करना क्या है, ये इस तरह से आपको सिलाई चलाते जाना है। डोरी के राइट साइड से सिलाई चलेगी, पाइपिंग को बिल्कुल सीधा रखना है पाइपिंग वाले कपड़े को, और डोरी लेफ्ट तरफ होनी चाहिए जब इसको फिट कर रहे हो आप। किसी को कोई डाउट नहीं है ना? अगर डाउट आउट होगा तो बता देना भाई। पाइपिंग वाला जो टॉपिक है वो क्लियर होना चाहिए, क्योंकि पाइपिंग सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। ये देखिए इस तरह से हम इसको पूरा फिट करते चलेंगे। डोरी वाली पाइपिंग को बहुत ज़्यादा कोई खींचने की ज़रूरत नहीं होती है ना, चाहे गोलाई हो चाहे कहीं पर भी हो, इसको कोई बहुत ज़्यादा खींचने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
कल यार मैं फेसबुक पे लाइव आ रहा हूँ दोपहर एक बजे, तो आप सभी लोग आकर के जरूर जुड़िएगा दोपहर एक बजे, भूलना नहीं है ना, जितने भी हमारे एक्टिव ऑडियंस देख रहे हैं। ये हो गया फिट, और जितने भी लोग देख रहे हैं फटाफट से आप लोग लाइक करते जाएं। क्यों लाइक करते जाओगे? क्योंकि मुझे इससे मोटिवेशन मिलता है। अगर लाइक की संख्या देखते ही देखते 500 के पार चली गई ना, जितने भी लोग देख रहे हो सबको बोल रहा हूँ, देखते ही देखते अगर 500 के पार चली गई लाइक की संख्या, सभी तरह के पाइपिंग अभी इसी वक्त बताऊंगा, फटाफट लाइक करते जाओ। सभी तरह के पाइपिंग। अभी एक हमने ये देखा, क्योंकि कमेंट आया कि सबसे इजी बताओ, सोनाली जी ने शायद किया था, तो सबसे इजी यही है। इसमें हमने क्या किया कि पाइपिंग को पहले कपड़े पर फिट किए, कपड़े पर फिट करने के बाद डोरी को सीधा रख करके हमने इसको स्टिच कर दिया। अब क्या करेंगे, ये जो कपड़ा है इसको आपको फोल्ड करना है ऐसे, तो ऐसे तो नहीं करेंगे, इसको कैसे करेंगे, उल्टी तरफ से करेंगे। क्यों? क्योंकि उल्टी तरफ से बहुत इजी प्रोसेस हो जाता है। इजी प्रोसेस का मतलब ये इस तरह से आप इसको रखेंगे, एक बार फोल्ड हुआ, देन अगेन फोल्ड करना है तो ये दो बार फोल्ड हुआ, ठीक है। अब आप क्या करोगे, यहां पर इस तरह से रखोगे, सिलाई आपको कंटिन्यू करना है। तो सिलाई जब करोगे ना तो जो पाइपिंग वाला कपड़ा है उसके किनारे किनारे सिलाई करना। अब यहां पर दो तरह से बनते हैं, देखो बहुत से लोग यहां पर कच्चा करते हैं, मतलब कच्चा सिलाई, फिर अंदर से तुरपाई करते हैं, लेकिन वो थोड़ा सा कंझट वाला प्रोसेस हो जाएगा। तो आपको अगर यहाँ पे तुरपाई नहीं करना है तो आपको यहाँ पर फिनिशिंग से सिलाई लगाने के लिए आना चाहिए। तो वो कैसे करोगे, पहले आप इसको इतना फोल्ड कर लो, उसके बाद आप इसमें सिलाई लगाना चालू करो, ठीक है। ये देखिए, ध्यान रखना मेरी बात को, इसको कंप्लीट करते तक अगर 500 लाइक से ऊपर चले जाते हैं तो मैं सभी तरह के पाइपिंग इसी लाइव सेशन पे बताऊंगा। हालांकि हमने 10 टिप्स या 10 टॉपिक के बारे में डिस्कस किया, भले 15 हो जाए आपका ही बेनिफिट होगा, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा लेट हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो चलिए, ये जो सिलाई आप लगाएंगे पहले फोल्ड करते जाना और रोक लेना मशीन को, एकदम कंटिन्यू आपको सिलाई चलाना ऐसा जरूरी नहीं है, रोक लेना। रोकने के बाद पीछे आपको हाथ भी रखना है, ये देखो एक बार इस तरह से फोल्ड करना, एक हाथ से सामने पकड़े और दूसरे हाथ से पीछे रख के ये इस तरह से इसको फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाते हुए आना है, ठीक है। ये देखो कंप्लीट। आप लोग मुझे बताते जाओ कमेंट्स में कि और दूसरे तरह का पाइपिंग देखना है डोरी वाली, ठीक है। ये देखो, तो ये पाइपिंग हमने कुछ इस प्रकार से लगाया। अब देखो डोरी वाली पाइपिंग जब भी आप लगाएंगे ना, आप चाहे कितनों फिनिशिंग से लगाएं, होता क्या है, गोलाई वाला जो एरिया है, पाइपिंग जैसे हमने लगाया तो ये गोलाई वाला जो एरिया वहां पर पाइपिंग हल्का हल्का ये उठा हुआ दिख रहा है आपको। अब ये एक समस्या है, अब ये ऐसे उठता क्यों है, इसके बारे में भी थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। भाई आपने जो अंदर में लगाया ना वो डोरी है, समझ रहे हो। वो अगर कोई रुई वगैरह होता या एकदम सॉफ्ट चीज होता ना तो इस तरह से नहीं उठता। वो डोरी है तो डोरी थोड़ा सा तो अपना हरकत दिखाएगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, इस डोरी को खींचना है। कहाँ से खींचोगे? यहाँ से। ये देखो, ये इस प्रकार से डोरी को आपको यहाँ से निकालना है। अब जब आप इसको खींचोगे ना तो पूरा पूरा नहीं खींच देना, यहाँ एक बार हाथ रख लेना ऐसे और थोड़ा सा खींचना, ये बैठ जाएगा ऑटोमेटिक। देखो बैठ गया ना, बस उतना खींच के एक्स्ट्रा डोरी को काट देना, ठीक है। जो डोरी एक्स्ट्रा बाहर निकला उसको काटेंगे। इधर से भी सेम वही प्रोसेस करना है ताकि उधर जो उठा हुआ दिख रहा है वो भी बैठ जाए। ये देखिए हो गया। तो अब हम इसको क्या करेंगे, कटिंग कर देंगे, ठीक है। ये ऐसे, हाँ, ये चीज आपको करना पड़ता है, डोरी खींचना पड़ता है ताकि वो जो पाइपिंग उठा उठा सा दिख रहा था वो बराबर बैठ जाए, ठीक है। और दिक्कत लग रही है, नहीं ही बैठ रहा है तो और खींच सकते हो थोड़ा सा। और बहुत से लोग इसको प्रेस में बिठाने की कोशिश करते हैं तो वो भी तरीका सही है, लेकिन वो प्रेस का काम प्रेस की तरह रहेगा। वो जो अंदर एक्स्ट्रा डोरी है वो प्रेस निकाल तो नहीं सकता ना, हालांकि थोड़ी देर के लिए वो बिठा देगा ज़रूर, लेकिन अंदर जो एक्स्ट्रा डोरी है उसको निकालना ज़रूरी होता है। तो इसको भी साइड करते हैं। अब नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर देखेंगे एंकर थ्रेड का यूज। एंकर थ्रेड, अब ये बड़ा खतरनाक टाइप से चीज़ है। एंकर थ्रेड क्या होता है सभी लोग जानते हैं? एंकर थ्रेड क्या होता है बताओ कमेंट्स में मुझे। और मैंने कहा था लाइक की संख्या 500 के पार होगी तो मैं बाकी तरह के जो डोरी पाइपिंग है वो बताऊंगा, लेकिन नहीं हुई 500 के पार। व्यूवर्स की संख्या है लेकिन लाइक्स की नहीं है तो नहीं बताऊंगा, ठीक है। जब आप लोग अपनी ज़िद पे अड़े हैं तो हम भी अपनी ज़िद पे अड़ेंगे, ओके। यहाँ पर एंकर थ्रेड जैसे हम यूज़ करेंगे, एंकर थ्रेड का मतलब क्या है? एंकर थ्रेड का मतलब सीधी सी बात है, थोड़ा सा मोटा धागा है ना, एकदम इजी वे में समझते हैं, मोटा धागा होना चाहिए। गोटा पट्टी वाला डिजाइन आप लोग जानते हैं, गोटा पट्टी जो एकदम बारीक लेस आता है उसको हम लोग गोटा पट्टी बोलते हैं। वो लोग भी आप जानते होंगे, जितने भी लोग जानते हैं बताइए, जानते हैं कि नहीं जानते, है ना? नहीं जानते सर, ओ माय गॉड, कसीदे वाला धागा। अब नॉर्मल थ्रेड से आप इसको कैसे बनाओगे, नॉर्मल धागे से, है ना। तो एक नॉर्मल धागा ले लेते हैं पहले, नॉर्मल धागे से एंकर बनाने के लिए आप इसको क्या करोगे, ये इस तरह से लेना और इसकी पाँच सात लेयर ले लेना, जितनी मर्जी उतनी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ये देखो इस तरह से। अब मैं इसको बहुत ज़्यादा टाइम तक नहीं बताऊंगा क्योंकि ऑलरेडी टाइम का शॉर्टेज रहता है, है ना, तो थोड़ा सा देखेंगे, ज़्यादा नहीं, एकदम थोड़ा सा। बाकी आप इसको जितना लंबा जितना ज़्यादा डिज़ाइन करना चाहते हो कर सकते हो। ऐसी सात आठ लेयर दस लेयर आप ले सकते हो, जितना मतलब मशीन की बॉबिन की कैपेसिटी रहेगी, क्योंकि ये बॉबिन पे डलना है। हाँ, एक चीज़ और, इसको आप ऊपर भी डाल सकते हो, वो कभी और देखेंगे, अभी बॉबिन वाला देखते हैं। गोटा पट्टी भी जानते हैं लोग, ओके ठीक है। तो ये इस प्रकार से ये हमने एंकर थ्रेड तैयार किया नॉर्मल धागे से, ठीक है। कितनी लेयर ली हमने, आठ दस लेयर जो भी है। अब इसको गिनते नहीं बैठे रहेंगे कितना है क्या है करके। तो अभी हम बॉबिन लेंगे और उस बॉबिन में इसको डालेंगे, ठीक है। तो ये है भाई बॉबिन, ठीक है। इसमें हम इसको हाथ से ही, क्योंकि ज़्यादा तो है नहीं, ज़्यादा हमको नहीं करना है, तो हाथ से ही इसको इस प्रकार से लगा लेंगे, ठीक। अब इसको बॉबिन में ऐसे सेट कर देना है, ठीक। अब ये चीज़ देखो, कभी-कभी अच्छे से बन जाता है, कभी-कभी थोड़ा सा दिक्कत भी कर जाता है। क्यों कर जाता है? क्योंकि जाहिर सी बात है, जहाँ से एक धागा निकलना है वहाँ से आप दस दस ग्यारह धागे निकालोगे, कभी-कभी दिक्कत भी हो जाता है। आप इसको इस तरह से निकाल लें, ठीक है, ये हो गया। अब एक नॉर्मल फैब्रिक लेते हैं, एकदम नॉर्मल फैब्रिक। इसमें हम क्या करेंगे, एक सिंपल स्टिच करके देखेंगे। कपड़े को पहले फोल्ड कर लेते हैं, ये ऐसे। अब इसमें एक सिंपल स्टिच सीधा पहले चला के देखते हैं। इस एंकर थ्रेड से ना आप बहुत सारे डिजाइन कर सकते हो। ये देखो, अब पहले थोड़ा चेक कर लेते हैं भाई कि वाकई में धागा सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। हाँ, तो ठीक आ रहा है। तो आप इस पे फिर सीधा सिलाई भी कर सकते हो, सिलाई को राउंड वाउंड भी कर सकते हो, है ना। जैसे राउंड करना है तो राउंड कर लो, सीधा चलाना है सीधा चला लो। एक बार अगर सिलाई इसमें सही आने लग गई तो फिर आप इसमें जो करना चाहो वो कर सकते हो, ठीक है ना। सिलाई आपकी अगर सही से आने लग गई तो आप जो मर्जी वो कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये ऐसे। अब चलिए देखते हैं भाई क्या सिलाई आई है। तो ये देखो इस तरह की सिलाई आई है। अब ध्यान देना, यहाँ पर ना छोटे-छोटे दाने दिख रहे हैं जो ऊपर के धागे के हैं। वो कौन सा धागा है? कपड़े के सेम कलर का धागा हमने वहां पर यूज किया था। अगर यहाँ पर एक टिप दे रहा हूं आप लोगों को, आप इस तरह से जब सिलाई लगाओगे ना, ऊपर और नीचे दोनों का धागा जब सेम रहेगा, बहुत बढ़िया फिनिशिंग आएगी, ठीक है। आप इस तरह से कोई भी डिजाइन बना सकते हो इस धागे की मदद से, और ये बहुत इजी है, नॉर्मल सिलाई मशीन और नॉर्मल धागे से आप इसको बना सकते हैं। अब कितना हो गया भाई, मैंने 10 का कमिटमेंट किया था, अभी कितना हो गया आप लोग बताइए। और मैं नेक्स्ट और कुछ बता देते हैं, जैसे अंडरग्राउंड पाइपिंग के लिए बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रहे थे, तो चलो अंडरग्राउंड पाइपिंग को भी थोड़ा सा देख लेते हैं। आप लोग लाइक करो या ना करो यार, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप लोगों की जो इच्छा है वो पूरी हो। भले आप लोगों को मेरी खुशी से, मेरी इच्छा से कोई मतलब नहीं होता, हालांकि मैं चाहता हूँ कि बहुत सारे लाइक्स हों, बहुत सारे मतलब हमारी ऑडियंस जो जुड़ी हैं वो लाइक्स करते जाएं, कमेंट्स करते जाएं। भले ही आप लोगों को फ़र्क नहीं पड़ता होगा, लेकिन मुझे फ़र्क पड़ता है। बहुत सारे कमेंट्स आए थे अंडरग्राउंड पाइपिंग, अंडरग्राउंड पाइपिंग, तो चलो अंडरग्राउंड पाइपिंग देखते हैं कैसे बनेगा अंडरग्राउंड पाइपिंग। तब तक आप लोग लाइक्स करते जाएं। और अंडरग्राउंड पाइपिंग लगाने का मतलब क्या है कि आपको इसमें अस्तर और कपड़ा दोनों चाहिए, ठीक है। अस्तर कपड़ा दोनों रहेगा तभी आप अंडरग्राउंड पाइपिंग लगा पाओगे। तो अभी हम क्या करेंगे, जैसे ये वाला जो फैब्रिक है जिसपे हमने क्या किया था, ये डोरी निकाल दिए थे यहाँ से, इसको वापस से फंसा लेते हैं ऐसे, इस पर सिलाई कर लेते हैं। ये देखो फिट करके। थैंक यू सो मच, इतने सारे आप लोगों को कमेंट्स आ रहे हैं, देख करके अच्छा लग रहा है। लेकिन आज मैं किसी के भी नाम, किसी भी कमेंट्स नहीं ले रहा हूँ। क्यों नहीं ले रहा हूँ? क्योंकि आज का जो टॉपिक है ना वो काफ़ी इंटरेस्टिंग और बहुत लंबा टॉपिक था। अगर मैं कमेंट्स ले रहा होता तो अभी 10 की जगह 5 ही देखे होते हमने, इसलिए नहीं लिया। आगे लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये देखिए इस प्रकार से जो है हमने क्या किया, इसको स्टिच कर दिए। अब यही नॉर्मल डोरी है जो हमने उसमें लगाया था, अभी थोड़ी देर पहले जो हमने एक ब्लाउज देखा था ना, उसमें लगाया था। अब अंडरग्राउंड पाइपिंग बनाने के लिए भाई आपको करना क्या है, आपको इसमें जैसे गले पर ही हम देखेंगे, गले पर बताएं कि स्लीव पर बताएं कि किस पर बताएं, आप लोग कमेंट्स करो। स्लीव पे भी इसको देखा जा सकता है, गले पर भी, जैसे आपकी इच्छा। अगर आप लोग बोलोगे गले पर बताना है तो गले पर बता देंगे, स्लीव पर बोलोगे स्लीव पर बता देंगे, ठीक है। फटाफट फटाफट आप लोग कमेंट्स करते जाएं, ठीक है। हाँ, गले में, गले में, गले में, गले में, ओके, ठीक है। गले में बताएंगे तो गले के लिए हम क्या करेंगे, एक छोटा सा फैब्रिक लेते हैं यार, देखो क्योंकि टाइम का थोड़ा सा शॉर्टेज है ना, छोटा सा कपड़ा लेंगे तो छोटा सा गला बनेगा, छोटा सा गला बनेगा तो टाइम कम लगेगा, आप भी थोड़ा सा समझ सकते हो, है ना। बहुत बड़ा कोई यहाँ पर फैब्रिक नहीं लेंगे, ये एक्चुअल ब्लाउज नहीं रहेगा, छोटा साइज रहेगा, ठीक है। ये इस तरह से कटिंग कर लेते हैं एकदम।
बेसिक है ना, ऐसे ना छोटे-छोटे जो सिलाई सेंटर्स होते हैं जिसमें आप एकदम बिगिनिंग स्टेज पे सीखते हो, उसमें इस तरह से बताया जाता है, ऐसे ब्लाउज काटना है, ऐसे गला काटना है, तो वो ऐसे ही होते हैं। यहाँ पर हम इस तरह से इसको कटिंग कर लिए, जो कि गला बन गया। अब मज़ेदार बात क्या है मालूम, दो अलग-अलग कलर के फैब्रिक हैं, एक हरा है और एक लाल है, दिख रहा है। अब इनके बीच में हम अंडरग्राउंड पाइपिंग लगा के देखेंगे, जिसमें सिर्फ और सिर्फ पाइपिंग ही विजिबल होगा, ठीक है, बाकी उसके फुचड़े वगैरह कुछ भी नहीं दिखेंगे, कुछ भी नहीं दिखेगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ये जो डोरी अभी हमने तैयार किया इसको हम लोग फिट करेंगे। कैसे फिट करेंगे, यहाँ पर देखना, ये इस तरह से इसको रखते हैं। रखोगे ना तो इसका जो प्रोसेस है उसको थोड़ा सा समझो। जैसे ये आपकी डोरी है, डोरी का एक साइड आप देख रहे हैं इसमें कपड़े का पूरा फुचड़ा निकला हुआ है। डोरी किस तरफ है भाई, डोरी लेफ्ट तरफ है। रखने का जो तरीका है वो यही है कि डोरी आपको लेफ्ट तरफ रखना है। अब अंडरग्राउंड जब आप पाइपिंग लगा रहे होगे ना, तो आपने कपड़े को सीधा लिया है, उल्टा लिया है, कोई मतलब नहीं है उससे, ठीक है, क्योंकि आपको मतलब किससे, ओनली एंड ओनली पाइपिंग से। हम इसको चाहें तो सीधा भी रख सकते हैं, अभी हमने इसको उल्टा पकड़ा हुआ है। उल्टा का मतलब छोटा कपड़ा जो है ऊपर दिख रहा है और बड़ा कपड़ा जो है वो नीचे दिख रहा है। इसको आप ऐसे भी पकड़ सकते हो सीधा रख करके, है ना। तो इसमें उल्टा सीधा अंडरग्राउंड पाइपिंग में आवश्यकता नहीं है। इसको आप चाहें बराबर भी काट सकते हैं, क्योंकि इसके डोरी के बाद के जो कपड़े हैं उसकी हमको कोई भी आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो इसको हम जब भी अंडरग्राउंड पाइपिंग बनाने की कोशिश करेंगे, जो एक्स्ट्रा कपड़े हैं उनको आप काट देना, ताकि अंदर कोई बहुत ज़्यादा वेस्टेज ना रहे, ठीक। अब कमेंट्स आ रहे हैं कि ये बाबू के लिए ब्लाउज बनेगा, तो नहीं, ये ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ मतलब समझाने के तौर पे, ठीक है। लाइक करते जाओ यार, लाइक की संख्या बहुत कम है, बहुत ज़्यादा कम है, तो मुझे मज़ा नहीं आ रहा। आप लोग लाइक करते जाओ, मैं आप लोगों के लिए इतने सारी चीज़ें करता हूँ, आप लोग लाइक नहीं कर सकते कि यार, ऐसे में कैसे मज़ा आएगा। चलो इसको लगाते हैं। कैसे लगाएंगे, बाबू के लिए नहीं है ना, मैं बता देता हूँ। ये इस तरह से रखेंगे, ठीक है। और जैसा मैंने कहा कि डोरी आपका किधर है, लेफ्ट तरफ है, सिलाई आपकी डोरी के राइट साइड से चलेगी। और ध्यान रखना, प्लेजर के अंदर डोरी है, सिलाई आपकी चल रही है। और इसको चलाते वक्त अगर आपको थोड़ा बहुत तकलीफ महसूस हो रहा है या ठीक से नहीं चल रहा है, मतलब आपका प्लेजर सेट नहीं है। डोरी पाइपिंग के लिए कैसे प्लेजर सेट किया जाता है ये हमने बार बार आप लोग को बताया हुआ है कि किस तरह से किया जाता है। तो वैसे ही आपको इसको सेट करना है, तभी आपकी डोरी पाइपिंग बनेगी। और एक बार अगर आपने उसको उस तरह से सेट कर लिया है तो आप अपने नॉर्मल स्टिच भी कर सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बहुत से लोगों के ये प्रश्न आते रहते हैं कि सर क्या नॉर्मल स्टिच के लिए फिर से प्लेजर को ऐसा करना पड़ेगा? नहीं, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, वैसे ही चलते हैं, चलने दो, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा तो नहीं है कि आपने थोड़ा सा तिरछा कर दिया प्लेजर को तो आपके कपड़े तिरछे भगने लग जाएंगे, ऐसा नहीं होता है, है ना। ये इस तरह से हमने इसको लगाया। अब ये चीज़ यहाँ पर एक कंफ्यूजन मैं और क्लियर कर देता हूँ। बहुत से लोगों को ये मन में प्रश्न आ रहा होगा कि हमने दो अलग अलग तरह के कपड़े लिए हैं, जिसमें मैंने कहा कि एक आपका लाइनिंग पीस है समझो और एक है आपका मेन फैब्रिक। तो आपके मन में ये भी प्रश्न होगा कि आप इसको अस्तर पे लगाएंगे कि कपड़े पर। मैक्सिमम टाइम हम इसको कपड़े पर लगाते हैं, वैसे दोनों पर लगाया जा सकता है, लेकिन कपड़े पर लगाओ ज़्यादा बेटर है। कपड़े पर लगाओ और अस्तर को बाद में पलटाना। कपड़े पर पाइपिंग को फिट कर लिए समझो। अब क्या करना है, ये एक्स्ट्रा फैब्रिक को काट देना है, है ना। ये इस तरह से एक्स्ट्रा फैब्रिक को पूरा काटते चलना है। ये देखिए, हाँ अभी भी लाइक्स नहीं हो रहे हैं, किस बात की नाराज़गी है। कल फेसबुक पर जुड़ोगे ना दोपहर एक बजे, बता दिए रहो भाई, नहीं तो नहीं करूँगा लाइव, सब लोग जुड़ेंगे ना। चलो अब ये अस्तर हमने लिया, इस अस्तर पे करना क्या है, इसको बराबर इस तरह से रखना है, क्योंकि हमने दोनों एक साथ रख के कटिंग किया था तो दोनों पीसेस बिल्कुल बराबर हैं, है ना। इस तरह से हमने रखा। अब यहाँ पर एक चीज और ध्यान देना, कौन से पीस को सीधा रखेंगे, कौन से पीस को उल्टा रखेंगे, यहाँ पर यह समझने वाली बात है। अब अस्तर है वो तो उल्टा सीधा, उसमें कोई खेल होता नहीं, इसको हम ऐसे ही रख देंगे, सीधा रख देंगे समझो। कपड़े को जो हमने रखा वो उल्टा रखा हुआ है, ठीक है। इधर ये सीधा है, यहां पर देखोगे तो ये आपका सीधा है। जैसे मान लो, क्योंकि ये एकदम प्लेन कपड़ा है, है ना, एकदम प्लेन कपड़ा है। अगर हम डिजाइन वाला कपड़ा देखते हैं तो आपको और ज़्यादा समझ में आता है, लेकिन at the time direct live session चल रहा है, सब चीज़ें एकदम से ध्यान में नहीं आती है यार, तो उसके लिए सॉरी, है ना। ये सीधा रखा हुआ है कपड़ा, उसी के ऊपर हमने पाइपिंग फिट किया सीधी साइड से। अब यहाँ पर हम अस्तर को लेंगे तो यहाँ पर हम अस्तर को इस तरह से रख देंगे, उल्टा रखो सीधा रखो कोई फर्क नहीं पड़ता, अस्तर क्योंकि अस्तर है वो दोनों तरफ से बराबर दिखता है। उल्टा रखेंगे तो सीधी तरफ पलटेगा। अस्तर को आप उल्टा रखेंगे, अगर कोई ऐसा अस्तर यूज़ करो जो अलग अलग तरह से दिख रहा है तो उसको उल्टा रख लेना भैया, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा, है ना। लाइक करने में कंजूसी मत करो, टैक्स नहीं लगता है, सर की मेहनत के लिए लाइक्स करो। Thank you so much Ajit Gohil, है ना।
हमारी एक्टिव व्यूवर्स बहुत अच्छी हैं यार, मतलब मैं क्या ही बोलूँ। जितने भी लोग यहाँ पर कमेंट्स कर रहे हैं, सुप्रिया जाधव, मामी प्रधान, अजीत गोहिल, है ना, माधवी जी हैं, चंद्रेश, गीता शर्मा, अर्चना पटेल, रोशनी खतीक, दीपक वर्मा, कल्याणी जी, सीमा जी, निशा जी, निशा बालिया, स्वीटी रमन, लगातार शुरू से कमेंट्स आ रहे हैं और अभी तक आ रहे हैं इनके कमेंट्स, जबकि पता है इन लोगों को कि मैं किसी के नाम नहीं ले रहा हूँ आज, लेकिन फिर भी ये लोग क्या कमेंट कर रहे हैं कि आप लोग लाइक्स करो, मतलब बाकी जो लोग देख रहे हैं उनको ये लोग मोटिवेट कर रहे हैं कि आप लोग लाइक्स करो। और आप लोगों के कमेंट्स इस तरह के देख के मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट होता हूँ कि सिर्फ मैं नहीं चाहता कि हमारे वीडियोस पे लाइक आए, आप लोग भी चाहते हैं कि हमारे वीडियोस पे लाइक आए। ये मेरे लिए बहुत एक प्राउड मोमेंट है इस तरह के जो आप कमेंट्स करते हैं। थैंक यू सो मच आप सभी लोगों का जो हमारी एक्टिव ऑडियंस है, जितने लगातार मतलब रेगुलर जो ऑडियंस है, सबको बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं कि जिनका नाम लिया, जैसे अमृता पालीवाल है, सुषमा गुप्ता है, है ना, और गोपाली मुखर्जी हैं, तो ऐसा नहीं कि मैं जिनके नाम ले रहा हूँ सिर्फ उन्हीं को ये समझना है, बाकी लोग नाराज़ हो जाएंगे, मैं सबको बोल रहा हूँ। चलो टॉपिक पे आते हैं। तो ये समझ में आ गया कैसे रखना है, क्या करना है। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर उल्टा कर लेंगे, मतलब कपड़े की तरफ से आपको स्टिच करना है। अब कपड़े की तरफ से जब स्टिच करेंगे ना तो आप अपने हाथों में पाइपिंग को महसूस कर पाएंगे। कैसे महसूस कर पाएंगे, चलो यहाँ पर हम रखते हैं, क्योंकि यहाँ पर भाई हमको पाइपिंग दिख नहीं रहा। अब हमको पाइपिंग को प्लेजर के बीचों बीच रखना है, प्लस सुई आपकी राइट साइड से चलनी चाहिए, अगेन राइट साइड से चलनी चाहिए। तो आप उल्टा रखोगे तो आपको ज़्यादा महसूस होगा, हाथ से जब आप छू के देखोगे ना तो वो डोरी आपको पूरी महसूस होगी, ठीक है। तो अभी हम इसमें सिलाई लगाना चालू करते हैं। देखो इस तरह से रख करके, आज का लाइव सेशन काफ़ी लंबा हो गया, लेकिन आज ज़्यादा हमने टाइम वेस्ट नहीं किया, नॉलेज ही शेयर किया है, ठीक है। और इन बातों पे लाइक तो बनता है, फटाफट फटाफट लाइक करते जाएं। ये देखिए इस पे हम इस तरह से, अच्छा ये कंप्लीट होते तक आप लोग और बताओ, और कुछ देखना है ब्लाउज डिज़ाइन से रिलेटेड, अगर कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं जो आप देखना चाहते हैं तो मुझे बताइए कमेंट्स में, जल्दी बताइए, लेट नहीं करना। ये देखो हमने इसको इस तरह से स्टिच कर दिया। अब यहाँ पर आप स्टिच करेंगे तो थोड़ा सावधानी के साथ स्टिच करेंगे। सावधानी क्यों, यहाँ पर इस तरह से आपको छोटे-छोटे कट्स भी लगाने हैं। ये देखो ये देखो, क्योंकि आप जब इसको पलटाएंगे ना, मैंने फिनिशिंग और सावधानी की बात इसलिए की क्योंकि जब आप इसको पलटाएंगे ये इस तरह से, तो ओनली डोरी दिखना चाहिए, मतलब डोरी पाइपिंग, अंदर के वेस्टेज कपड़े नहीं दिखने चाहिए। तो कैसे करोगे, इसको पूरा पूरा पलटा लेंगे, ये इस तरह से रख के, ये देखिए, ठीक है, पूरा पलट गया। यहाँ पर आप प्रेस का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन जनरली उतना ज़रूरत नहीं है कि यहाँ पर हम प्रेस वगैरह का यूज़ करें। ये इस तरह से हम पलटा लिया इसको। अब क्या करना है, ऊपर ही ऊपर आपको सिलाई लगाना है इसमें एकदम फिनिशिंग के साथ। तो सिलाई यहाँ पर कितने गैप से चलता है, कैसे चलता है, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। लेकिन एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ, यहाँ पर आपको सिलाई जो लगानी है ना वो सीधी साइड से लगानी, ठीक है, ताकि आप उसमें फिनिशिंग का ध्यान रख सको। जब आप सीधी साइड से उसमें सिलाई लगाओगे, फिनिशिंग का आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर कपड़े के कलर का, सेम कलर का धागा आपको यूज करना रहेगा। हम यहाँ पर डिफरेंट कलर का धागा इसलिए यूज करेंगे क्योंकि, ठीक है, क्योंकि आपको वो धागा दिख सके कि हाँ एक्चुअल में कितनी दूरी पर वो सिलाई चली है। तो चलिए ये इस तरह से हम इसमें स्टिच करते चलते हैं। ये देखिए, ठीक है, ये ऐसे। आस्तीन पर भी बता दो ना करके कमेंट्स आ रहे हैं, तो चलिए देखते हैं, अगर हो सकेगा बिल्कुल बताएंगे। आप लोग लाइक्स नहीं कर रहे हो ना यार, अगर लाइक्स होते रहते ना अच्छे खासे तो मैं बताता, लेकिन आप लोग लाइक्स नहीं करो, मैं थोड़ा सा डीमोटिवेट हो जाता हूँ। अब ना लाइव स्ट्रीम पर आऊँगा ना तो मैं साथ में रुमाल भी लेके आऊँगा, ताकि जब आप लोग लाइक वाइक नहीं करोगे मेरे को थोड़ा डीमोटिवेट लगेगा, रोने वोने का मन करेगा, तो थोड़ा सा लाइव में रो भी लूँगा, ठीक है, क्योंकि लाइक वगैरह आप लोग नहीं करते हो ना तो मेरे को थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है। जितने देख रहे हैं अगर सब लाइक करें मज़ा आएगा। चलो ये हो गया, ये उल्टी साइड है, सीधी साइड से भाई देखोगे तो केवल आपको इस तरह से दिखाई देगा, हालांकि उल्टी साइड से भी वही दिखेगा, लेकिन अब उल्टी साइड से क्यों दिखाएं, सीधी साइड से दिखाएंगे। सिलाई का गैपिंग आप देख सकते हो कितनी दूर से यहाँ पर चला है। अब ये गले पर हमने इस तरह से पाइपिंग को पलटा लिया, तो उसके बाद आप जैसे अस्तर और कपड़े को चिपकाने के लिए जो नॉर्मल सिलाई लगाते हो ना, उसी तरह से आपको इसमें सिलाई लगाना है, ठीक है। उल्टा सीधा दोनों तरफ से एक बराबर दिखेगा, बिल्कुल एक बराबर, है ना। ऐसा नहीं है कि सीधी तरफ अलग दिखेगा उल्टी तरफ अलग दिखेगा, दोनों तरफ से एक बराबर दिखेगा। और ये कपड़ा एकदम पतला है, सीधी तरफ से देखोगे तो अंदर जो एक्स्ट्रा कपड़े हैं पाइपिंग के वो भी बाहर विजिबल नहीं है। अस्तर तरफ से देखो वो जो कपड़ा है ना वो थोड़ा सा विजिबल हो रहा है, क्योंकि अंदर का जो कपड़ा है पाइपिंग वो थोड़ा सा मोटा है, अस्तर एकदम पतला हमने यूज कर लिया तो वो हल्का सा अंदर तरफ से विजिबल हो रहा है, लेकिन बाहर का जो कपड़ा है वो आपका अच्छा है। तो यहाँ पर किसी भी तरह से कुछ भी विजिबल नहीं हो रहा। सेम कलर का धागा जब आप यहाँ पर यूज़ करेंगे बहुत बढ़िया लगेगा ना। तो ये एक टेक्निक है अंडरग्राउंड पाइपिंग लगाने की, जो कि मैंने पहले भी बहुत बार बताया हुआ है। अभी लाइव सेशन पे एक बार और देख लिया। पाइपिंग रिलेटेड बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं, आस्तीन पर भी बताइए। तो चलिए एक छोटा सा आस्तीन काट लेते हैं और एक और तरह का डोरी पाइपिंग लगाने का तरीका देखेंगे। सुप्रिया जी मेरे लिए कलिंदर भेज रही हैं, तो मैं थोड़ा सा कलिंदर को खा लेता हूं ताकि मेरा नाश्ता हो जाए, और आप लोग तब तक लाइक्स करते जाएं फटाफट से, ठीक है, जल्दी जल्दी, लेट नहीं करना है। यहाँ पर एक स्लीव छोटा सा हम लोग कटिंग करेंगे और एक और तरह का पाइपिंग लगाने के लिए देखेंगे। अब छोटा स्लीव मैं ये कमेंट मत कर देना कि बाबू के लिए स्लीव है, है ना, ये छोटा सा समझाने के लिए। परी त्यागी कितनी बार गुड नाइट बोलोगे? <laughs> क्यों गुड नाइट जी, थोड़ा सा रुको ना। एक्टिव व्यूवर्स रेगुलर व्यूवर्स जाने लगोगे तो कहाँ मज़ा आएगा, है ना, तो थोड़ा सा रुको। तो ये देखिए, ये इस प्रकार से हम यहाँ पर स्लीव कटिंग कर लेते हैं। अब ये कैसा स्लीव है भाई, ये है नॉर्मल डिज़ाइन वाला, इस तरह का राउंड शेप वाला स्लीव है ना। इसको किस तरह का क्या डिज़ाइन बोलते हो, क्या स्लीव है बताओ कमेंट करके। इस पे जो हम लोग पाइपिंग लगाएंगे वो ऊपर ही ऊपर पाइपिंग लगाएंगे। ऊपर ही ऊपर का मतलब केवल सिलाई से आपका पाइपिंग चिपकना चाहिए। अब उसके लिए क्या टेक्निक यूज करना पड़ता है इसको समझो। आपका एक तो पहली बात, आपके आस्तीन में फूचड़ा नहीं होना चाहिए। नींद आ रही है ये कोई बात थोड़ी हुई भाई, नींद वींद नहीं आना चाहिए, है ना। रुको थोड़ा सा, थोड़ी देर रुको फिर सोना। आस्तीन आपका क्या होना चाहिए, फूचड़े वाला नहीं होना चाहिए, मतलब वो फोल्ड होना चाहिए। अब ये फोल्ड होना चाहिए, अभी तो हमने सिंपल कटिंग कर रखा है इसको, ठीक है। तो जब हम इस तरह के पाइपिंग लगाते हैं तो उसके लिए पाइपिंग भी हमारा फोल्ड होना चाहिए, रेडी होना चाहिए। और दूसरी बात, आपका आस्तीन भी फूचड़े वाला नहीं होना चाहिए, तभी तो आप ऊपर ही ऊपर सिर्फ पाइपिंग को अटैच करेंगे। अब ये भी एक एकदम सिंपल है, ये, ये इस तरह का जो पाइपिंग लगाना इसको बोलते हैं ना, ये बेहद सिंपल है। जैसे हम नॉर्मल इस तरह से पाइपिंग लगाते हैं, ये देखो, चलो ये वाला देख लेते हैं कि क्योंकि ये ज़्यादा सिंपल पड़ेगा, इसमें किसी को फोल्ड वगैरह कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये इस तरह से रखते हैं, ये ऐसे, और ऊपर ही ऊपर हम इसको अटैच कर देंगे। लाइक करते जाओ यार, लाइक की संख्या थोड़ी कम नज़र आ रही है, मज़ा नहीं आ रहा है ना। यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसमें कट लगाएंगे, ये ऐसे। हाँ जी, अब रंजीत कुमार जी मेरे लिए जूस भेज रहे हैं, कोई कलिंदर भेज रहा है, कोई जूस भेज रहा है। <laughs> आज का मतलब लाइव सेशन से आप लोग मतलब ऐसा लग रहा है कि मैं थोड़ा सा थक गया हूँ, है ना। चलो thank you so much, like करते जाओ, मेरी सब थकावट, भूख प्यास सब खत्म हो जाती है। ये इस तरह से हमने इसको लगाया। आने वाले लाइव सेशंस में और देखेंगे बाकी टॉपिक्स को। अब एक्चुअल में थोड़ा सा मुझे थकावट महसूस हो रहा है, है ना, तो अभी रुकते हैं थोड़ा, इसी बस को देख लेते हैं। ये सेंटर से हमने इस प्रकार से कट किया। अब हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे, ठीक, ये ऐसे। तो आपकी पाइपिंग लग गई स्लीव पर, ऐसे लगाना है। सेंटर को सेट करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर इस तरह से रख के कैंची से आप इसको ना हल्का सा, ठीक है। फ़ोन की बैटरी डाउन हो गई है, किसी को कुछ प्रॉब्लम है, किसी को कुछ प्रॉब्लम है, ओके ये लास्ट रखते हैं। मैंने 10 का कमिटमेंट किया था लेकिन आज एक्चुअल में ज़्यादा हो गया, है ना। थैंक यू सो मच, आप लोग इतनी संख्या में आज जुड़े। लाइक्स नहीं किए उसके लिए भी थैंक यू, जो लोग लाइक्स किए हैं उनके लिए भी थैंक यू। ये इस प्रकार से हम इसको सिलाई कर देते हैं। यहाँ पर ना मैं एक प्रैंक की और प्रैंक बोलता हूँ, पाइपिंग की बात कर रहा था, कमेंट्स पे ध्यान चला गया था मेरा। पाइपिंग की और बात कर रहा तो बहुत इजी पाइपिंग है। ये इसको हम इस तरह से पूरा फोल्ड कर लेंगे। तो डिज़ाइन बनाने के लिए ये सब जो बेसिक चीज़ें हैं वो आपको मालूम होना ज़रूरी होता है। सर जी बंद करो, अब आप खाना खा लो। हाँ, आप लोग बोर हो गए हैं <laughs> कि आप लोग मेरी चिंता कर रहे हैं, क्या बात है।
Thank you so much. Likes करते जाओ यार, जो लोग नए नए जुड़ रहे हैं सभी लोग, सबसे रिक्वेस्ट है, है ना, देखने पे ही ध्यान मत दो, लाइक्स पे भी ध्यान दो। कुछ इस प्रकार से ये पाइपिंग लग के आएगा। अलग अलग तरीके हमने देखे पाइपिंग लगाने के, अभी और बहुत सारे हैं लेकिन अब क्या ही कर सकते हैं, और आगे बताना चाहूँगा तो बहुत सारे हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा हम लोग और टेक्निक्स का यूज़ कर सकते हैं और बहुत सारे आइडियाज़ हैं हमारे पास। जैसे एकदम जो सिंपल पाइपिंग होता है, जो ऑलरेडी पूरा पाइपिंग तैयार होता है, केवल ऊपर से सिलाई लगा करके उसको चिपकाना रहता है, ठीक है, उस तरह का हम लोग पाइपिंग देख सकते हैं। जैसे कभी-कभी होता क्या है, पाइपिंग का छोड़ो, चलो पाइपिंग का जो टॉपिक है, ये एक उरेब पट्टी आप इस प्रकार से लगा सकते हो। उरेब पट्टी मतलब हम इसको एक एक्स्ट्रा टॉपिक रख के चलते हैं। तो ये उरेब पट्टी कैसे बनाते हैं, ये उरेब पट्टी में जब आप लोग डिज़ाइन करते हो ना, तो ये कुछ इस प्रकार से आप इसको लगा सकते हो। देखो अब अलग कलर का हम सिलाई यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, आपको सेम कलर का सिलाई यूज़ करना है, मैं बार बार बता रहा हूँ, आपको सिलाई विजिबल हो इसलिए हम यहाँ पर अलग कलर का यूज कर रहे हैं, ठीक है। चलो फटाफट से आप सभी लोग good night good night message करना चालू करो और मैं सबके नाम लेना चालू करूँगा, ठीक है। ये इस प्रकार से हम इसको रखते हैं और इसको फिट कर सकते हैं, ठीक है। ये एक उरेब पट्टी होती है, उरेब पट्टी भी मैंने बहुत बार मतलब आप लोगों को बताया हुआ है कि उरेब पट्टी कैसे लगाते हैं, ठीक है ना। तो इसमें दोनों साइड आपकी सिलाई चलनी चाहिए, हमने अभी एक ही साइड सिलाई देखा। चलो फटाफट गुड नाइट गुड नाइट के मैसेज आने चाहिए। हाँ, तो रजनी जी हैं, गणेश जी हैं, शौर्य जी हैं, प्राची जी हैं, कौर सरदारनी, मन्नू मोनिका, रानी सावत, ओमानिका जी हैं और सुनीति बिहारी, सरिता जी, बसंती जी। स्वागत है जी सबका, जितने भी लोग लाइव स्ट्रीम पर जुड़े आज। और अब बाय बाय कहने का टाइम आ गया, तो अब स्वागत है करके नहीं बोलना चाहिए, है ना। बस हो गया आज के ये टॉपिक इतना ही रखते हैं। थैंक यू सो मच आप सभी लोग लाइव स्ट्रीम पर जुड़े उसके लिए। स्वीटी रमन, रीना श्रीवास्तव और गीता शर्मा, माधवी उपाध्याय, सुनीता दुदानी, कन्हैयालाल शर्मा, सोनू भारद्वाज, blog with Roshni, Roshni Khatik और सुषमा मेहर, अजीत गोहिल, कल्याणी पगारे, सुषमा गुप्ता, कन्हैयालाल शर्मा, माधवी उपाध्याय, आशा जी, सुनीति बिहारी जी, Hema ji, real blog with Sandhya और मंदिरा धार, लक्ष्मी जी, लक्ष्मी गोलकर, आशा रानी, निशा बालिया, समीना बेगम, अरुणा जी, सुषमा मेहर जी, दीपक वर्मा जी, माया जी, रंजीत कुमार जी, रोशनी खतीक, गीता शर्मा, दीपा जी, अर्चना पटेल जी, सुप्रिया जाधव जी, चंद्रेश जी, माधवी उपाध्याय, अजीत गोहिल, एल के, मामी प्रधान, कौर सरदारनी, रितु मलिक, पल्लवी टेलर, रानी सावंत और ओमानिका पाटकर, सावित्री अग्रवाल, मनीष जी हैं, मनीष मंडलिक, ममता मिश्रा, अमृता पालीवाल, राज कुशवाहा, शोभाना उज्जैन और वंदना पवार, blog with Roshni, Anil ji, Snehal ji, Rashmi Nai, Archana Patel, Omkar ji, Sunita Dudani ji, स्वागत है, स्वागत, फिर से स्वागत है बोला, थैंक यू सो मच सभी को, गुड नाइट मेरी तरफ से, है ना। चंद्रेश जी, गीता शर्मा जी, परी त्यागी, गुड नाइट सबको, गुड नाइट जी, सबको गुड नाइट मेरी तरफ से। वीरेंद्र चौधरी, आप फर्स्ट टाइम जुड़े, thank you. Sonu Bhardwaj, Lachhiram Meena, Mumtaz ji, Sushma ji, Sajida Bano और जितने भी लोग लाइव स्ट्रीम पर लगातार कमेंट्स कर रहे हैं, thank you, thank you so much मेरी तरफ से सभी को good night. Chanda Dikshit, Sania Sharma, Jagriti Banjare, Shivani Tyagi, L K, Sonia Sharma, Kalyani Paragi, Prachi queen girl, है ना, कौर सरदारनी, ऋचा यादव, सुप्रिया जाधव, गुलशन बेदी, मनोज मंगल, कुलदीप जी, परी त्यागी जी, परी त्यागी आप अभी तक देख रहे हैं, ओके। चंदा दीक्षित, अजीत गोहिल, शारदा जंगल, प्रियंका जी, रजनी कुर्रे जी, विद्या जी, ऋचा यादव जी, सुनीता दुदानी, गौतम तरुणा, चंदा दीक्षित, मन्नू मोनिका, मतलब एक्टिव जो व्यूवर्स हैं शुरू से जुड़े थे और अभी तक जुड़े हैं, thank you, thank you so much. आप सभी लोग इतने देर तक लाइव स्ट्रीम पर जुड़े रहे, उसके लिए मुझे बहुत खुशी हुई, बहुत अच्छा लगा। और बहुत से लोगों के नाम अगर किसी के छूट गए हों तो सॉरी, आज इतने ही नाम ले पाया। आनंद कुमार, विद्या बनकर, चंद्रेश जी, कुलदीप जी, अनंत शर्मा, अनिकेत जी, अनीता जी, लोकेश कुमार साहू, सुर-, सुरेखा चौहान, माधवी पांडे, आदित्य दतिर, थैंक यू। आप सभी लोग लाइव स्ट्रीम पर इस तरह से आके जुड़े और अभी तक जुड़े हो, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक करते जाओ जो लोग अभी तक लाइक नहीं किए हैं, फटाफट से लाइक होना चाहिए। मैं वेट कर रहा हूँ 700 लाइक्स हों फिर मैं लाइव स्ट्रीम को बंद करूंगा। तो चलो लाइक की संख्या फटाफट से तेज़ी से बढ़ाते जाओ। और मैं कल फेसबुक पर दोपहर 1 बजे लाइव आने वाला हूँ, है ना। तो दोपहर 1 बजे आप सभी लोग फेसबुक पर लाइव स्ट्रीम पर जुड़े, वहाँ पर कटिंग के टॉपिक को देखेंगे, मज़ा आएगा। अंकित साहा, शिवानी त्यागी, सबको गुड नाइट। जितने भी हमारे व्यूवर्स अभी तक देख रहे हैं सभी को मेरी तरफ से गुड नाइट। आप लोग आज मुझे पहले वाली फीलिंग आई जब मैंने आज लाइव स्ट्रीम स्टार्ट किया उस टाइम तो बिल्कुल व्यूवर्स जुड़ ही नहीं रहे थे, मैं थोड़ा सा हैरान हो गया था क्यों नहीं जुड़ रहे हैं करके, लेकिन जब जुड़े तो इतनी संख्या में जुड़े, मुझे बहुत अच्छा लगा। और एक्टिव ऑडियंस को एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। कल दोपहर एक बजे मिलते हैं फेसबुक के लाइव स्ट्रीम पर। आप लोग जितने भी लोग अभी लाइक नहीं किए फटाफट से लाइक करके जाना यार, बिना लाइक किए कोई भी मत जाना। चैनल पे अगर पहली बार आए होगे कोई तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो मिलते हैं कल रात को लाइव स्ट्रीम पर। कल भी मैं लाइव करूंगा इस चैनल पे, और कल फेसबुक पे भी दोपहर एक बजे लाइव होगा। तो जो लोग भी आना चाहते हैं वहाँ पर आकर के जुड़ सकते हो। कटिंग रिलेटेड एक शानदार वहाँ पर लाइव सेशन करेंगे। तो बस मैं Rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए लाइव स्ट्रीम पर। किसी का क्या मतलब कल ही करना है लाइव स्ट्रीम पर, तो कल ही मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। श्रद्धा त्रिशा, सोनू भारद्वाज, आ, सोते समय डरना नहीं है, सुप्रिया यादव। हमारे blog channel vlog with Roshni को जाके सब्सक्राइब करो, वहाँ पर एक अच्छे अच्छे हम लोग वीडियोस अपलोड कर रहे हैं, तो आप लोग वहाँ पर जा करके हमारी फैमिली कंटेंट को, फैमिली वीडियोस को भी अगर देखना चाहो तो देख सकते हो। तो बस अब एंड करता हूँ, है ना। Bye bye.